Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 9th और 10th July के important current affairs के क्वेश्चंस। Daily current affairs के साथ साथ हम स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी करती हैं, ताकि देखिए ओवरऑल हम current affairs तो कर ही रही हैं, साथ ही में स्टैटिक जीके के भी रोज़ क्वेश्चंस जो हैं उनको हम धीरे-धीरे करके करेंगे तो वो भी हमारे प्रिपेयर होते रहेंगे। video का pdf कहाँ मिलेगा? देखिए टेलीग्राम पर मिलेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप टेलीग्राम पर डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हैं लॉजिक पाठशाला 16। फ्री pdf आपको मिलती है, फ्री क्विज आपको कराई जाती है और लेटेस्ट जो भी अपडेट्स होती हैं, कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी वो सभी आपसे यहाँ पे शेयर की जाएगी। सो चलिए फ्रेंड्स, इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। The first step is always the hardest. देखिए पहला ही स्टेप लेना सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि अगर आपने एक बार पहला स्टेप ले लिया तो उसके बाद आप धीरे-धीरे करके स्टेप कर लेते चले जाएंगे और सक्सेस को हासिल करेंगे। क्योंकि हमारे अंदर कॉन्फिडेंस कभी नहीं आता है, हमें लगता है कि यह काम हम नहीं कर पाएंगे, कैसे होगा, तो हम पहला ही स्टेप नहीं लेते। और जब आप पहला स्टेप नहीं लोगे, पहली ही सीढ़ी नहीं चढ़ोगे, तो आप छत पे कैसे पहुंचोगे, है ना। आलस भी होता है ना कि अरे कौन छत पे चढ़ेगा, कौन चढ़, लेकिन जब आप एक बार पहली सीढ़ी पे चढ़ गए तो आप फिर तो आपको चढ़ना ही पड़ेगा, फिर आप चढ़ ही जाएंगे। इसलिए पहला स्टेप जो सबसे हार्डेस्ट है उसे लेने में देरी ना करें, उसको तुरंत लें, मतलब अपने जो भी ड्रीम्स है उस पर वर्क करना शुरू कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है friends, which edition of the bilateral Japan India maritime exercise, जिसे हम कहते हैं JIMEX, hosted by the Indian Navy is being conducted at Visakhapatnam. अब देखो क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन क्या बन गया। First of all JIMEX exercise हुई किस किस के बीच में, इंडिया और जापान के बीच में, और ये एक्सरसाइज हुई कहाँ पे, विशाखापट्टनम में। क्वेश्चन में पूछा है कि इसका कौन सा एडिशन हुआ है, तो इसका एडिशन किया जा रहा है इलेवेंथ, ग्यारहवां एडिशन का जो है इसका आयोजन हो रहा है। और ये याद ज़रूर रखिएगा कि विशाखापट्टनम में ये अभ्यास शुरू हुआ है। कौन-कौन से शिप इसमें इन्वॉल्व हुए हैं देखिए, I N S Delhi, I N S Kamorta, fleet tanker I N S Shakti, एक submarine, maritime patrol aircraft P eight I and Dornier. तो इन्हीं सब ने जो है इंडिया की तरफ से इस एक्सरसाइज में जो है पार्टिसिपेट किया। बात करें कुछ और इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज की, जैसे अभी हाल ही में खान क्वेस्ट एक्सरसाइज हुई थी, ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है और कहाँ हुई थी, मंगोलिया में। एक्स एक्वेरियन एक्सरसाइज इंडिया और मालदीव के बीच में हुई, ट्वेल्थ एडिशन, कहाँ, चौबटिया उत्तराखंड में। इसके बाद देखिए अल मोहिद अल हिंदी जो अभ्यास है ये इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में हुआ था और ये एक्सरसाइज कहाँ हुई थी, सऊदी अरब में।
समुद्र शक्ति अभ्यास की बात करें तो चौथा एडिशन हुआ, ये एक्सरसाइज हुई इंडिया और इंडोनेशिया के बीच और इसका आयोजन हुआ कहाँ पे? बाटम इंडोनेशिया में। तो एक्सरसाइज से भी डेफिनेटली आपको एक क्वेश्चन ज़रूर मिल जाएगा एग्जाम में। तो किस किस के बीच में एक्सरसाइज हुई, कहाँ पे हुई, एडिशन, ये सब बातें ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country will ban mobile phones, tablet and smart watch for from classroom starting first January 2024। एक जनवरी 2024 से कौन सा देश क्लासेस में मोबाइल फ़ोन, टैबलेट और स्मार्ट वॉच पर बैन लगाएगा? तो इसे करेगा नीदरलैंड। मतलब क्लास में आप मोबाइल फ़ोन नहीं ले जा सकते, टैबलेट या स्मार्ट वॉच नहीं लेके जा सकते जब तक इसकी बहुत ज़्यादा देखिए कोई नीड नहीं होगी, तब तक आप इन सब चीज़ों को नहीं लेंगे। और स्टूडेंट्स को एक तरीके से प्रोटेक्ट करना और साथ ही में इसका उद्देश्य है कि स्टूडेंट अपनी जो स्टडी है उस पर कॉन्सेंट्रेट करें और अपनी जो एकेडमिक परफॉर्मेंस है उसे इम्प्रूव कर सकें। तो इसी उद्देश्य से जो है इस बैन को लगाया गया है। नीदरलैंड की कैपिटल है एम्स्टर्डम, करेंसी है यूरो और प्राइम मिनिस्टर है यहाँ पे Mark Rutte. Next question, India and which country will co host a two day India Africa international millet conference? तो 30 से 31 अगस्त दो दिन का ये जो भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय बाजरा सम्मेलन होगा, इसके इसे जो है इंडिया और कौन सी कंट्री जो है इसे को होस्ट करेगी, ये पूछा गया है। तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स इंडिया एंड केनिया जो है इसे होस्ट करेगी। दो दिन का ये कॉन्फ्रेंस रहेगा और इसके मेज़बानी की करेगा। इसका उद्देश्य होगा कि पूरी दुनिया में देखिए जो इमर्जिंग स्मार्ट फूड है उसके रूप में जो मिलेट होगा उसके बारे में पब्लिक अवेयरनेस यहाँ पे बढ़ाई जाएगी। इस इवेंट में गवर्नमेंट लीडर्स होंगे, researchers, farmers, entrepreneur, industry associations, तो ये सभी जो हैं इसमें इस इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे। मिलेट से आपको याद होगा कि 2023 का जो ईयर है इसे इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट जो है इसको घोषित किया गया है। Next question, India has signed a protocol document with which country to extend the current MOU on cooperation in personnel management and public administration until 2028? Bharat ने देखिए कार्मिक प्रबंधन और सार्वजनिक प्रशासन में सहयोग पर जो अभी रिसेंट जो वर्तमान समझौता है उसे 2028 तक बढ़ाने के लिए किस देश के साथ में एक प्रोटोकॉल डॉक्यूमेंट पर साइन किया। तो ये जो देखिए एग्रीमेंट था ना, ये अब 2028 तक के लिए बढ़ा दिया है और इंडिया और किस कंट्री ने इस पे साइन किया है?
सही आंसर होगा इंडिया एंड सिंगापुर। ये एमओयू एक तरीके से दोनों कंट्रीज़ की जो पार्टनरशिप है उसको मजबूत करेगा। तो भारत और सिंगापुर की जो पब्लिक सर्विसेज के बीच में सहयोग है अलग अलग वेरियस फॉर्म्स के ज़रिए में, उसे और भी मजबूत करने में ये एमओयू मदद करने वाला है। कुछ रिसेंट एमओयूज़ की बात करें जो भारत के अदर कंट्रीज़ के साथ में साइन हुए हैं, तो देखिए इसराइल के साथ में टाई अप किया था आईआईटी मद्रास ने, किस लिए? To set up water technology centre. India ने इसराइल के साथ में एमओयू साइन किया on industrial R and D cooperation पे। इंडिया ने साइन किया एयर सर्विस एग्रीमेंट गुयाना के साथ मिलके, ताकि दोनों नेशंस के बीच में जो ट्रैवल है वो और भी ईजी हो सके। रिसर्च नेटवर्किंग को प्रमोट करने के लिए इंडिया ने एक मेमोरेंडम साइन किया था स्वीडन के साथ। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने साइन किया था ओजियो audio visual co production agreement. तो ये एग्रीमेंट हुआ था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Union government has signed an MOU with which country to set up the IIT Madras campus? तो यूनियन गवर्नमेंट ने किस देश के साथ आईआईटी मद्रास का जो कैंपस है उसे सेट करने के लिए एक एमओयू साइन किया है? तो आईआईटी मद्रास का देखिए जो कैंपस है ना वो इंडिया के बाहर भी सेट हो रहा है। कहाँ पे? तंजानिया में जो है इसको सेट किया जाएगा इस कैंपस को। ये जो साइन हुआ ये एस जयशंकर के प्रेजेंस में हुआ, जो कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, और किसके साथ हुआ? ज़ांज़ीबार के प्रेसिडेंट हुसैन अली म्विनी के साथ। कैंपस शेड्यूल कब तक हो जाएगा? अक्टूबर 2023 तक जो उसके प्रोग्राम होंगे या इसे शेड्यूल कर दिया जाएगा to launch its programme. Tanzania की बात करें, कैपिटल इसकी है डोडोमा, करेंसी है तंजानियन शिलिंग और प्रेसिडेंट हैं Samia Suluhu Hassan. Next question देखिए, which state has overtaken Tamil Nadu to become the state with the highest micro lending borrowings in India as of March 2023? मार्च तक देखिए कौन सा राज्य तमिलनाडु को पीछे छोड़कर भारत में सबसे अधिक सूक्ष्म ऋण उधार लेने वाला राज्य बन गया है? तो अब तमिलनाडु को पीछे छोड़कर इसमें आगे निकल गया है बिहार। बिहार ने देखिए जो बोरो किया है अमाउंट लगभग है 48,900 करोड़ रुपीस, जबकि तमिलनाडु ने कितना बोरो किया है? 46,300 करोड़ रुपीस। बिहार की बात करें तो स्थापना हुई 22 मार्च 1912 को। कैपिटल है बिहार की पटना। नीतीश कुमार है चीफ मिनिस्टर, गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। बिहार के फोक डांस हैं विदेशिया, जट जातिन, झूमरी, झिझिया, कजरी, पाइका, फागुआ। बिहार में लोकसभा की सीटें हैं 40, राज्यसभा सीटें हैं 16 और असेंबली सीटें यहाँ पे 243।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a chairperson of the National Green Tribunal? National Green Tribunal को कहते हैं राष्ट्रीय हरित अधिकरण। इसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? राइट आंसर होगा जस्टिस शिव कुमार सिंह को जो है अपॉइंट किया गया है एज अ चेयरपर्सन पद पे। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई 18 अक्टूबर 2010 में under the National Green Tribunal Act 2020, 2010 के तहत। हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है। चार इसके रीजनल ऑफिस हैं जो कि हैं भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई में। इसका उद्देश्य है कि जो एनवायरमेंटल इश्यूज़ हैं उसके डिस्पोजल यानी उसके निस्तारण में तेज़ी लेके आना, कि जल्दी से उनको जो है वो उनको उसका सोल्यूशन किया जा सके, इसी पर ये वर्क करता है। अगला question, who has been appointed as a executive director by RBI? Reserve Bank के द्वारा जो कार्यकारी निदेशक अपॉइंट हुए हैं उनका नाम क्या है, किससे अपॉइंट किया गया है? तो आंसर होगा पी वासुदेवन को अपॉइंट किया गया। बैंकिंग सेक्टर में कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो देखिए अभी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर एसबीआई के कौन बने हैं? कामेश्वर कोदवंती। बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडी सीईओ बने देवदत्त चंद। फेडरल बैंक के पार्ट टाइम चेयरमैन बने एपी होता। डीबीएस बैंक इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर बने रजत वर्मा। आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर अपॉइंट हुए हैं स्वामीनाथन जानकी रमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has been appointed as a MD and CEO of UK based Lloyds banking group? तो यूके में स्थित जो लॉयड्स बैंकिंग ग्रुप है इसकी एमडी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर is Sirisha Voruganti. ये यूके बेस्ड जो लॉयड्स बैंकिंग ग्रुप है इसकी एमडी और सीईओ अपॉइंट हुई हैं। तो आप याद रखेंगे अपॉइंटमेंट से तो आपको वन लाइनर में ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आज के हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। चलिए अब कवर करते हैं स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, which national park harbours the largest number of one horn rhinoceros? आप सभी जानते हैं कि वन हॉर्न राइनासोर के लिए जो सबसे फेमस नेशनल पार्क है वो कौन सा है? काजीरंगा नेशनल पार्क। और ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो काजीरंगा नेशनल पार्क है असम स्टेट में। फ्रेंड्स बात करें असम की तो असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। हिमंता विश्व शर्मा असम के चीफ मिनिस्टर हैं और यहाँ पे गवर्नर कौन है? गुलाब चंद कटारिया यहाँ के गवर्नर हैं। लोकसभा सीटें हैं 14, राज्यसभा सीटें हैं 7 और असेंबली सीटें यहाँ पे 126। असम से एक और बात ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि असम स्टेट में वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवर आइलैंड लोकेटेड है जिसे कहते हैं माजुली आइलैंड। ये असम में कौन सी रिवर पे है ये भी एग्जाम में पूछ लेते हैं, ब्रह्मपुत्र रिवर पे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है what was the duration of second five year plan. जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी इसकी अवधि क्या थी? तो इसकी अवधि क्या थी? 1956 से लेके 61। तो ये दूसरा सेकेंड ईयर प्लान था जो 1956 से शुरू हुआ था, 61 तक रहा था। और ये किस मॉडल पर बेस्ड था ये भी पूछ देते हैं, महालनोबिस मॉडल के ऊपर ये बेस्ड था। इसमें मेनली फोकस किया गया था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पर, ठीक है, तो कंट्री की इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पर फोकस किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, when was the planning commission setup. तो जो योजना आयोग के इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1950 में, 1950 में जो प्लानिंग कमीशन है इसकी स्थापना की गई थी। और प्लानिंग कमीशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे था? तो याद रखेंगे न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर था। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने डिसॉल्व कर दिया था प्लानिंग कमीशन को कब? 2014 में। और प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किसने किया था ये भी याद रखेंगे, नीति आयोग ने प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किया था कब? 2015 में। तो प्लानिंग कमीशन की जगह पर ही आया था नीति आयोग। एक और बात ध्यान रखिएगा, जो प्लानिंग कमीशन देना इसके पहले चेयरमैन कौन थे ये एग्जाम में पूछ सकते हैं। जवाहरलाल नेहरू जी जो हैं इसके पहले चेयरपर्सन थे। और पहले डेप्यूटी चेयरमैन कौन थे? गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा, ठीक है, ध्यान रखेंगे दोनों बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when what was the tenure of tenth five year plan in India. Bharat में जो दसवीं पंचवर्षीय योजना है इसका कार्यकाल कितना था? तो इसका कार्यकाल रहा था 2002 से 2007 तक। और इसे हेड किया था former prime minister late Atal Bihari Vajpayee ji ने। इसका उद्देश्य क्या था? देखिए कि जो एनुअल जीडीपी ग्रोथ है उसको 8% तक अचीव करना। ऑल्सो इसका उद्देश्य था कि जो पॉवर्टी है उसको भी रिड्यूस करना इसका उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following five year plan was affected due to drought and two wars. कौन सी पंचवर्षीय योजना थी जो सूखे और दो युद्धों के कारण बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई थी? तो वो कौन सा फाइव ईयर प्लान था? तो आंसर होगा थर्ड फाइव ईयर प्लान। जो थर्ड फाइव ईयर प्लान की अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स, तो ये 1961 से 66 जो है वो इसका टाइम पीरियड रहा था और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के लीडरशिप में इस फाइव ईयर प्लान को स्टार्ट किया गया था। जो ये फाइव ईयर प्लान था ना, इसको गदजिल योजना के नाम से भी जाना जाता था। और उस टाइम पे देखिए एक तो सूखे की स्थिति पड़ गई थी और दो वॉर हुई थी। पहली कौन सी वॉर थी? सुन सीनो इंडो इंडिया वॉर जो कि हुई थी 1962 में, और दूसरी हुई थी इंडिया पाकिस्तान वॉर 1965 में। तो इन दोनों वॉर की वजह से और सूखे की वजह से ये जो योजना है वो सफल नहीं रही थी देखिए, और काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई थी। तो ध्यान रखेंगे कौन सा फाइव ईयर प्लान है, थर्ड फाइव ईयर प्लान।
Next question, under which five year plan blue revolution was started in India? Bharat में जो नीली क्रांति है वो किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत शुरू हुई थी? तो सही आंसर होगा seventh five year plan. Blue revolution को पहली बार इंडिया में लॉन्च किया गया था एज आ नील क्रांति मिशन के नाम से सेवेंथ फाइव ईयर प्लान में। और सेवेंथ फाइव ईयर प्लान की ड्यूरेशन कब से थी? 1985 टू 1990। तो ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हर एक फाइव ईयर प्लान की देखिए हमें जो ड्यूरेशन है वो भी याद रखनी है। और इस पर देखिए आपको video पे प्रोवाइड हो गई है, जो फाइव ईयर प्लान्स हैं उस पर आपको एक अलग से भी video प्रोवाइड की है। आप स्ट्रेटेजी की जो playlist है उसे ज़रूर चेक करें, यहाँ आपको video मिल जाएंगी। और ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में देखे जाती हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे आज की video के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। अब बारी आती है टेस्ट की। हम हमेशा देखिए आपको current affairs में दो क्वेश्चन देते हैं टेस्ट के, आप इन दोनों क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व किया करें और हमें कमेंट बॉक्स में इनके आंसर ज़रूर बताएं। पहला क्वेश्चन क्या है? वर्ल्ड बैडमिंटन डे, विश्व बैडमिंटन दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अभी रिसेंटली देखिए सेलिब्रेट किया गया है। दूसरा क्वेश्चन है which state government has launched the Jagananna Amma Vodi scheme? तो जगनन्ना अम्मा अम्मा जो वोडी योजना है किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो आप सभी इनके क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ ही video हमारी यहाँ हो जाती है फ्रेंड्स कंप्लीट। अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर करें। ऐसे ही इंपॉर्टेंस video को हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। जुड़े रहें logicpathshala से और देखिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज़रूर ज्वाइन करें, वहीं आपको सभी PDF अवेलेबल मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video.